Students, today we will discuss multiple allelism and codominance. हमने प्रीवियस टर्न पर डिस्कस किया था इनकम्प्लीट डोमिनेंस। अब क्या आता है, डोमिनेंट जो होते हैं, रिसेसिव जो रहते हैं। देखो जो डोमिनेंट होते हैं, देखो जब इन्होंने हमने red flower and white flower में आपस में क्रॉस कराया तो उन्होंने हमें दिया ये एफ वन जनरेशन में आर आर पिंक फ्लावर, ठीक। जब हमने इन्हें फर्दर सेल्फ पोलिनेट कराया तो इन्होंने दिया देखो आर आर रेड, इन्होंने दिखाया है अपने आपको, ये एक्सप्रेस किया है, और यहाँ पर आर आर यहाँ पर एक्सप्रेस किया है। बट ये जो है देखो ये सब, ये सबसे अलग आ रहा है, तो इसलिए हमने इसे कहा था इनकम्प्लीट डोमिनेंस। और कंप्लीट डोमिनेंस में क्या है वो हम अभी डिस्कस करेंगे आगे, जो कोई डोमिनेंस रहेगा। अब बात करते हैं मल्टीपल एलिलिज्म। मल्टीपल एलिलिज्म क्या होते हैं कि जो हमारा ब्लड ग्रुप होता है एबीओ, वो क्या होता है, जीन, जीन आई द्वारा क्या हो जाता है, कंट्रोल होता है। In this phenomena the offspring show the resemblance to both the parents. A well known example of the phenomenon is the inheritance of ABO blood group in the man. अब क्या आता है, जो हमारा जो एबीओ ब्लड ग्रुप है वो जो जीन आई द्वारा कंट्रोल होता है, तो उसमें क्या रहता है, उसमें थ्री, थ्री एलील्स रहते हैं, जिन्हें हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, I A, I B and I से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और any individual carry the two these three alleles. अब इसे मल्टीपल एलील इसलिए कहते हैं जहां पर मोर देन टू एलील्स, जिस जीन में मोर देन एक जीन के लिए मोर देन टू एलील्स होते हैं, उसे हम कहते हैं मल्टीपल एलीलिज्म। मल्टीपल एलीलिज्म। अब क्या होता है, जो एलील ए है प्रोड्यूस the glycoprotein, जो एक प्रकार की शुगर होती है, found on the surface of membrane of RBC, जो हमारी आरबीसी की सरफेस पर पाई जाती है। उसी प्रकार जो एलील्स आई बी होता है वो भी ग्लाइकोप्रोटीन प्रोड्यूस करता है, और ये भी found on the surface of and membrane of red blood cells. Then allele I does not produce any glycoprotein. जो हमारा एलील आई होता है, जो तीसरा एलील होता है, वो किसी भी प्रकार की कोई भी, किसी भी टाइप्स की कोई भी शुगर प्रोड्यूस नहीं करता। अब देखो, the allele I A is dominant over I and allele I B is also dominant over I. When the allele I A I B are together, I B are equally dominant and both glycoprotein A B are produced. अब ये क्या है कि अपने आप को डोमिनेट करते हैं, बट यहाँ पर क्या करते हैं, ये आई बी स्मॉल आई को क्या कर देते हैं, हाइड कर देते हैं एक तरह से। The blood group of is determined by the presence of absence of one और बोथ द ग्लाइकोप्रोटीन। अब जो हमारा ब्लड ग्रुप होता है डिपेंड करता है ब्लड के जो ग्लाइकोप्रोटीन्स पर। Group A has glycoprotein A, group B है glycoprotein B, A B has both, while group O B neither of them. इनमें किसी भी प्रकार का कोई भी, अ, किसी प्रकार की इसमें कोई बहुत शुगर नहीं पाई, मतलब कि ग्लाइकोप्रोटीन्स नहीं पाई जाती है। The inheritance of blood group character follow the Mendel's pattern of inheritance. Some in their three alleles six different genotypes possible which produce four different phenotypes. अब जो है कि अब इन्होंने देखो ये दिखाया हुआ है टेबल में, अभी टेबल में दिखाया है blood group A I A A, B I B, I B I, A B O, I A I B, O I I. अब इन्होंने क्या लिखा है, ब्लड ग्रुप पॉसिबल जीनोटाइप्स। अब जीनोटाइप्स बताया इन्होंने। अब हम बात करते हैं जो ब्लड का अभी आया कैसा है, ये जो हमारे ब्लड में जीनोटाइप्स होते हैं, तो जीनोटाइप्स ब्लड में सिक्स होते हैं और जो ब्लड के फिनोटाइप्स जो होते हैं वो होते हैं हमारे फोर। अब हम बात कर रहे हैं A B blood grouping alleles. जो जीन आई है उसमें थ्री एलील्स रहते हैं, आई ए, आई बी, आई। अब जो फिनोटाइप में है कि अगर हम किसी भी जो उसके जो दो डोमिनेंट होते हैं अगर उसमें क्रॉस कराते हैं ए वाइट में और रेड में तो वो पिंक कलर देते हैं। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर एलील्स की, जीनोटाइप्स की एंड फिनोटाइप्स की। अब बात देखो, अब हम जब हम आई ए आई ए को आपस में जो एलील्स को मल्टीप्लाई कराते हैं तो यहाँ के ये अपने डोमिनेट करता है आई ए आई ए, तो क्या हो जाएगा इसमें phenotype A, blood group A हो जाएगा। आई बी मल्टीप्लाई आई बी, तो यहाँ पे आई बी आई बी हो जाएगा, तो यहाँ पे blood group B. I A और जो एलील स्मॉल आई है जब करेंगे तो आई ए आई ई, तो यहाँ पे हो जाएगा ब्लड ग्रुप ए। अभी हम बाद में बताएंगे क्यों ए आ रहा है ये। आई बी अभी क्रॉस कराया स्मॉल आई से तो आई बी आई तो सेम रह जाएगा, फिर बी हो जाएगा। I A I B, I A I B, तो यहाँ पर बोथ ये अपना को डोमिनेट कर रहे हैं दोनों, तो ये हो जाएंगे ए बी, तो ये हमारे Codominance का एक उदाहरण हो जाएगा। जब स्मॉल आई और स्मॉल आई तो स्मॉल आई रहेंगे तो ये हमारा हो जाएगा ब्लड ग्रुप ओ।
अब हम कहते हैं ये कैसे, अब जब रहता है, क्योंकि जितनी भी हमारे ब्लड ग्रुप्स रहते हैं तो इनमें एक आरबीसी में शुगर मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन्स हैं जैसे, तो ये वर्क एज ए एंटीजन का वर्क करते हैं, वर्क एज ए एंटीजन का कार्य करते हैं। आई ए, इस पे ए है ना, ये एक तरह प्रोटीन है, ये सॉरी शुगर है, तो ये रिप्रेजेंट करे, डोमिनेट कर रहे हैं, तो इसलिए ब्लड ग्रुप ए है। तो जब हम ब्लड ग्रुप ए को, ए ब्लड ग्रुप बी को ब्लड ग्रुप ए को देते हैं, अगर हम किसी का ब्लड ग्रुप ए है और उसको हम बी का ब्लड ग्रुप डोनेट करते हैं, तो क्या रहता है कि जो ब्लड ग्रुप ए है तो ये तो इसमें तो क्या है, एंटीजन ए है, तो ये बनाएगा एंटीबॉडी। और जब एंटीजन हम बी चढ़ाएँगे तो वो एंटीजन की बी के अगेंस्ट वर्क करने के लिए एंटीबॉडीज है, work against the antigen B, तो उस केस में क्या हो जाएगा, ट्रांसफ्यूजन हो जाएगा, आदमी की डेथ हो जाएगी। तो उस केस में हम ट्रांसफ्यूजन हो जाएगा और उस आदमी की डेथ हो जाएगी। इसलिए हम पहले हम उसको क्या कर लेते हैं, स्टडी कर लेते हैं कि कौन सा ब्लड ग्रुप है, कौन सा एंटीजन्स है और कौन सा एंटीबॉडीज है। उसी प्रकार भाई आई ए, आई ओ को आई बी को नहीं हम डोनेट कर सकते क्योंकि ये एंटी एंटी ये इसके अगेंस्ट एंटीजन ए के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाता है बी, और ए बनाता है बी के अगेंस्ट एंटीबॉडी। बट क्या है यहाँ पर जो ए बी है, ए बी में दोनों एंटीजन्स पाए जाते हैं, तो इसमें एंटीबॉडीज तो प्रेजेंट नहीं रहेगी, तो इसे यह ए से भी ले सकता है और बी से भी ले सकता है। उसी प्रकार ओ है, ओ में तो आई आई है, तो इसमें तो कोई एंटीजन्स पाया ही नहीं जाता। जब इसमें कोई एंटीजन नहीं पाया जाएगा तो कोई एंटी, एंटीबॉडी वर्क कैसे करेगी। तो ये रहता है हमारा मल्टीपल एलीलिज्म।